हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush और बात करेंगे इस Video में Bharti Hexacom के बारे में। तो दोस्तों आज Bharti Hexacom की लिस्टिंग हुई और छप्पन फाड़ के लोगों ने पैसा बनाया, राइट। जो मैंने पिछले Video में भी कहा था कि भगवान जब देता है छप्पन फाड़ के देता है, वो एग्जैक्टली देखिए आज इस इशू में हमको देखने को मिला। मतलब पहली बात तो क्या है कि देखिए IPO आते हैं तो IPO मिलते नहीं है। ये पहला ऐसा IPO होगा जिसमें देखिए लोगों ने अगर लगाया तो उनको भर भर के अलॉटमेंट मिले और भर भर के जो पैसा है वो बनता हुआ नजर आया। ये ऐसा पहला इशू नहीं है, इसमें कोई डाउट नहीं है। देखिए पहले भी बहुत सारे इशू आए थे, जैसे कि आपने नाम अभी सुन ही लिया होगा लगातार जो चल रहे हैं, जैसे Mankind, right, R R cable, ये सब वो इश्यूज थे दोस्तों, जे एस डब्ल्यू इंफ्रा, जहाँ पर अलॉटमेंट मिल रहे थे, बहुत आसानी से मिल रहे थे, जैसे मैनकाइंड के अंदर, आर आर केबल के अंदर, Bharti Hexacom के अंदर। और यहाँ पर दोस्तों लोगों ने पैसा बनाया। ये बड़े IPOs थे और नो डाउट देखिए बढ़िया पैसा बना कर गए। एग्जैक्टली आज क्या हुआ, पाँच सौ सत्तर रुपये का इशू दोस्तों ओपन होता है सात सौ पचपन पे। देखिए कल मैंने लिस्टिंग डे पे एक ही बात आपको कही थी कि यहाँ पर जो लिस्टिंग है वो डेफिनेटली किस तरफ भी जा सकती है और एग्जैक्टली वो हमको देखने को मिला। ज़रूर देखिए जो हमारी एक्सपेक्टेशंस थी, मैंने कहा था सात सौ बीस रुपये तक शायद तक, हाँ ये कहा था, तो सात सौ बीस रुपये तक जा सकता है, बट सेवन फिफ्टी फाइव यानी एक्सपेक्टेशन से ऊपर। आज हुआ क्या कि इसने नो डाउट देखिए सबको चौंकाया है, सबकी एक्सपेक्टेशंस के बियॉन्ड जाकर इसने आज लिस्टिंग दिखाई। और इसको क्या हम कह सकते हैं, इसको यही कह सकते हैं कि देखिए एक अच्छे कंपनी जो आई और उसने अच्छा पैसा बनाया। सात सौ पचपन रुपये का जब ओपनिंग हुआ तो ऐसा लगा कि हो सकता है कि इसके बाद मुनाफा वसूली आए, बट ऐसा भी नहीं हुआ। आठ सौ अस्सी रुपये का दोस्तों शेयर ने हाई बनाया, आठ सौ चौदह रुपये पे क्लोजिंग है, मतलब आठ सौ तेरह रुपये तीस पैसे एग्जैक्ट क्लोजिंग इस पर आई है। बट यहाँ पर भी अपने आप में देखिए दमदार मूव आया, मतलब लिस्टिंग के बाद seven point eight one percent share चला, बल्कि आठ दस परसेंट चला। आज overall at the end of the day करीबन eight hundred thirteen point three zero पर दोस्तों यहाँ पर क्लोजिंग आई है, जहाँ पर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड ऑर्डर्स आपको देखने को मिल जाएंगे बाइंग साइड पे। ये आफ्टर मार्केट ऑर्डर्स है जो पेंडिंग है, राइट। यही अगर बात करता हूँ टोटल मिलाकर वॉल्यूम की, तो five hundred and thirty four lakh share हमको ट्रेड होते हुए देखने को मिले। अपने आप में वॉल्यूम भी दमदार थी। और डिलीवरी की बात करता हूँ तो ऑलमोस्ट सिक्सटी वन परसेंट की डिलीवरी हमको देखने को मिली। तो अपने आप में देखिए एक दमदार पैसा बना। Bharti Hexacom list at thirty two percent premium over issue size, issue price. So कि बात क्या है, बात यही है दोस्तों कि जिस तरीके से अभी मार्केट में चल मूव आ रहा है, क्योंकि एक बात अगर आज आपने नोटिस करी हो तो आज देखा जाए तो नेगेटिव बहुत सारे पॉइंट्स थे। पहला नेगेटिव क्या था, मार्केट। मार्केट जिस तरीके से दोस्तों आज नीचे खुल रहा था, ऐसा लग रहा था कि थोड़ी सी लिस्टिंग में आपको अड़चन पैदा होती हुई नजर आ सकती है, बट ऐसा कुछ नहीं हुआ। सबसे बड़ी बात क्या है कि यहाँ पर लोगों ने अच्छा पैसा बनाया, एक्सपेक्टेशन से ऊपर बनाया। अगर दोस्तों यहाँ पर एक्सपेक्टेशन से कम बनाते तब भी ठीक रहता, लेकिन एक्सपेक्टेशन से और ऊपर बनता है तो अपना पे देखिए काफ़ी ज़्यादा खुशी होती है। एंड जैसा मैंने पिछले Video में भी कहा था, इस Video में कह देता हूँ कॉन्ग्रेचुलेशन जिन लोगों ने ये रिस्क लिया। देखिए यही एक थिन लाइन है कि जो रिस्क ले रहा है उसका देखिए या तो पैसा बनता है या तो जाता है, बट आज देखिए जिसने रिस्क लिया उसको मिला क्या, रिवॉर्ड मिला। हो सकता है कि देखिए हर बार ऐसा ना हो, मैं आपको ये भी कह सकता हूँ कि ये इशू इसने अच्छा किया तो ज़रूरी नहीं कि सारे इशू अच्छा करें, लेकिन ज़रूर देखिए रिस्क से ही रिवॉर्ड बनेगा और रिस्क से ही दोस्तों आपका हो सकता है कि पैसा भी जाए। तो ये दोनों चीज़ें हैं, राइट।
मतलब खास बात तो ये थी दोस्तों कि जो एच एन आई कैटेगरी वाली साइज़ थी वहाँ पर लोगों ने अच्छा पैसा बनाया। Sixty seven, sixty eight thousand के आसपास दोस्तों पैसा बना है एच एन आई कैटेगरी के अंदर। रिटेल में दोस्तों जो बना है वो अराउंड चार हज़ार आठ सौ के आसपास बना है। अगर आपने दोस्तों सात सौ पचपन रुपये पे शेयर बेच दिया, अगर आपने अभी भी होल्ड कर रखा है तो आपका तो डेफिनेटली मुनाफा और बढ़ चुका होगा। लेकिन अगर आपने यहाँ पर दोस्तों प्री ओपन में शेयर को बेच दिया तो ऑलमोस्ट सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ तक का प्रॉफिट आपको यहाँ पर मिला है, आपने यहाँ पर कमाया है। साफ बात ये निकल कर आती है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जिसने भी देखिए तेरह लॉट के लिए बोली लगा सकता है, लेकिन उससे ज़्यादा जब राइट फोर्टीन लॉट्स के लिए अगर आपने यहाँ पर बोली लगाई होगी तो वहाँ पे सीधा सीधा इन्वेस्टर्स को काफ़ी अच्छा मुनाफा हमको देखने को मिला। मतलब अगर तेरह लॉट अगर आपने लगाया तो sixty three five seven seven retail में मैक्स इतना कमाया जा सकता था, बट सारे लॉट आते नहीं है। बट जो एच एन आई कैटेगरी है वहाँ पर दोस्तों more than sixty thousand rupees जो है वो इन्वेस्टर ने यहाँ पर बनाए, तो उन सबको कॉन्ग्रेचुलेशन जिसने एच एन आई कैटेगरी में लगाया था। अब जो बड़ी बात निकल कर आती है वो क्या है, वो यही है कि दोस्तों अब आगे क्या होगा, राइट। अगर मेरे पास शेयर है, मेरे पास IPO में आया और मैंने होल्ड कर रखा है, अब क्वेश्चन मेरा क्या है, क्वेश्चन मेरा तो यही है कि अब यहाँ से क्या ये हमको फोर फिगर्स में देखने को मिल जाएगा, यानी क्या वन थाउजेंड रुपीज़ का लेवल भी टच हो सकता है, ये क्वेश्चन है। चलिए इसी के ऊपर बात करते हैं। अगर आपने मेरा कल का Video देखा तो मैंने आपको कल भी आपको बताया था कि दोस्तों इसके ऊपर जेएम फाइनेंशियल की कवरेज आ गई। मतलब बहुत कम ऐसा होता है कि दोस्तों कोई IPO लिस्ट होने वाला है उससे पहले ही किसी ब्रोकरेज ने अपना व्यू क्लियर कर दिया और जेएम फाइनेंशियल की दोस्तों रिपोर्ट निकल कर आती है और वो रिपोर्ट ने भी काफ़ी बूस्ट किया, मैं ये मान सकता हूँ, ये कह सकता हूँ। क्यों? क्योंकि देखिए जब कोई ब्रोकरेज अपना व्यू पहले ही पेश कर रही है IPO लिस्ट होने से पहले, शेयर लिस्ट होने से पहले, इसका मतलब ये है कि उनको कॉन्फिडेंस है। क्या कहा था दोस्तों यहाँ पर बेसिकली जेएम फाइनेंशियल ने, उन्होंने साफ क्या कहा, उन्होंने साफ कहा कि दोस्तों ये जो शेयर है वो करीबन सात सौ नब्बे रुपये तक जा सकता है। टारगेट प्राइस उन्होंने दिया था सेवन नाइन्टी का, और बड़ी बात क्या है, सेवन नाइन्टी का टारगेट अचीव भी हो गया, आठ सौ अस्सी रुपये तक गया है आज शेयर। तो जो टारगेट था वो पहले ही अचीव हमको देखने को मिल गया। आज जो टारगेट्स दिए थे सात सौ पचपन पे लिस्ट हुआ, उसके बाद सात सौ नब्बे के जो टारगेट्स थे वो हमको बिल्कुल अचीव होते हुए नजर आ गए। किसके? जेएम फाइनेंशियल के। सो जेएम फाइनेंशियल की रिपोर्ट को समझते हैं, क्या कहा है उन्होंने। उन्होंने कहा है कि we expect B H L R ARPU यानी average revenue per user to grow at ten percent C A G R consisting of two elements, six to seven percent ARPU C A G R due to regular traffic hikes and three four percent due to Bharti Airtel, यहाँ पर जो प्रीमियमाइजेशन मिलती है उनकी जो स्ट्रैटेजी उसके तहत। तो पहली बात जो यहाँ पर ब्रोकरेज कह रही है वो क्या कह रही है, वो यही कह रही है कि जिस तरीके से कंपनी की ग्रोथ हमको देखने को मिल रही है एवरेज रेवेन्यू पर यूजर में, ये मानते हैं कि टेन परसेंट से सालाना तौर पर ग्रोथ हमको देखने को मिलेगी एवरेज रेवेन्यू पर यूजर। दूसरी बात उनका मानना है कि देखिए ये जो दस परसेंट है ऐसा नहीं है कि अकेला Bharti Hexacom ले रहा है, छः से सात परसेंट तो दोस्तों जो ए आर पी यू है वो रेगुलर टैरिफ हाइक्स के कारण हमको देखने को मिलेगा, लेकिन इसी में जो तीन परसेंट बचा हुआ है वो क्यों मिलेगा, because जो भारती एयरटेल का इनको प्रीमियम मिलता है उसके कारण इनको तीन परसेंट सी ए जी आर उधर से आएगा। तो कुल मिलाकर दस परसेंट इस तरीके से सी ए जी आर ग्रोथ हमको देखने को मिलेगी इनकी सालाना तौर पर, ये माना जा रहा है।
और जो ब्रोकर ने कहा कि ऑलमोस्ट अगर हम बात करते हैं Bharti Hexacom की F Y twenty four twenty six का जो इबिटा सी ए जी आर है वो करीबन मान के चलते हैं एफ वाई ट्वेंटी फोर से थर्टी के अंदर ये ऑलमोस्ट सेवनटीन टू फिफ्टीन परसेंट रह सकता है, क्योंकि जो उनका प्रेजेंस है हाई ग्रोथ पोटेंशियल मार्केट जैसे राजस्थान हो गया, नॉर्थ ईस्ट सर्कल हो गया, वहाँ पर जो कंपनी का प्रेजेंस है वो सबसे ज़्यादा इनको फ़ायदे में देता है, फ़ायदेमंद है, राइट। इसलिए जो ये high average revenue per user post paid और डेटा सब्सक्राइबर्स है उससे कंपनी को और फ़ायदा यहाँ पर देखने को मिलेगा, ऐसा कहा। उनका मानना है कि जो इंडिया का वायरलेस आरपीयू है वो ऑलमोस्ट दोस्तों स्ट्रक्चरल अप ट्रेंड पे है, क्योंकि कंसोलिडेटेड इंडस्ट्री है और इंडस्ट्री के अंदर ऐसा भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा आपको प्लेयर्स देखने को मिलेंगे। इसलिए उनका मानना है कि जो एवरेज रेवेन्यू पर यूज़र है वो करीबन 275 से 300 अगले तीन से चार साल के अंदर आ सकता है, अगर फ्यूचर कैपेक्स नीड रही तो वहाँ तक अचीव हो सकता है। इस प्रकार का एक्सपेक्टेशन यहाँ पर आपको जेएम फाइनेंशियल का देखने को मिलेगा। तो जो आउटलुक उन्होंने अपना बताया वो आउटलुक काफ़ी क्लियर है। वो मानते हैं कि यहाँ से आने वाले समय में कंपनी की ग्रोथ अच्छी देखने को मिलेगी, वहाँ पर ज़्यादा इनको कोई डाउट नहीं है। स्पेसिफिकली जो इंडिया का वायरलेस मार्केट है वहाँ पर अच्छी ग्रोथ उनको देखने को मिलेगी, ये जेएम फाइनेंशियल मान के चलता है। ये बात ध्यान रखिएगा, कंपनी का जो वायरलेस बिजनेस है वो ही ऑलमोस्ट कंपनी का सारा पैसा बनाता है। 97 टू 98% जो रेवेन्यू है वो वायरलेस बिजनेस से आता है, बचा हुआ दो से तीन परसेंट आता है ब्रॉडबैंड बिजनेस से। तो ये मत समझिए कि कॉन्फ्लिक्ट आपको देखने को मिलेगा भारती एयरटेल और Bharti Hexacom के अंदर, ये दोनों अलग अलग टाइप के बिजनेस है। ज़रूर देखिए, हमको आ, समझ में एक ही आता है, बट ये बात ध्यान रखना कि इनका बिजनेस जो है वो वायरलेस बिजनेस है ओवरऑल और भारती एयरटेल का नहीं है, राइट। सो यही एक सबसे बढ़िया बात है। पंद्रह सत्रह परसेंट की अगर इबिटा कंपनी कर रही है, ग्रोथ दिखा रही है, तो कंपाउंडिंग स्टोरी काफ़ी बढ़िया रहेगी। मतलब उनका मानना है कि जो स्टॉक है वो हो सकता है कि डबल भी हो जाए तीन से चार साल के अंदर। मतलब जो प्राइस है वो मानते हैं अगर सात सौ नब्बे रुपये का, तो उससे डबल भी आपको देखने को मिल सकता है, उनकी एक्सपेक्टेशन है, बिकॉज पंद्रह सत्रह परसेंट की ग्रोथ यहाँ पर नजर आएगी। इबिटा कंपाउंडिंग स्टोरी है। उनका मानना है कि एक मिड कैप प्योर प्ले है जो वायरलेस आरपीयू ग्रोथ दिखाएगा विज विज भारती, जो ऑलमोस्ट पच्चीस से तीस percent of its value coming from other than Indian India wireless business. तो स्पेसिफिकली अगर आपको फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट मिल चुका होगा तो फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट यही दिखता है कि पॉजिटिव है। अब आपके पास एक अच्छा मौका क्या है, जिनको अलॉटमेंट मिला उनके लिए भी और जिनको नहीं यहाँ पर मिला और आ, वो लगाना चाहते हैं इस कंपनी में पैसा, उनके लिए अच्छी बात क्या है कि क्यू फोर का सीजन स्टार्ट हो चुका है। क्यू फोर के नंबर्स देखिए कभी भी कंपनी अनाउंस करेगी, राइट, अभी डेट निकल कर नहीं आई है, बट जैसे वो डेट निकल कर आएगी आपको पता चलेगा कि हाँ कंपनी की ग्रोथ कितनी देखने को मिल रही है। तो बेटर क्या है कि कंपनी पे नज़र रखिए, कंपनी के नंबर्स पर नज़र रखिए, वो जैसे है उसको देखिए और फिर दोस्तों यहाँ पर कोई डिसीजन लीजिए, सबसे बढ़िया है। लेकिन जिनके पास है, मैं तो ये कहूँगा ऑलरेडी अगर है तो होल्ड करिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं दिखती है। अभी ज़रूर दोस्तों आठ सौ चौदह रुपये पे क्लोजिंग दी है, बट आठ सौ अस्सी रुपये तक गया। नेक्स्ट रेजिस्टेंस अगर देखा जाए तो वो एट हंड्रेड एटी का ही होगा। अगर इसको क्रॉस करेगा तो और बड़ा तेजी देखने को मिलेगी। हो सकता है कि देखिए स्टॉक थोड़ा बहुत आपको प्रॉफिट बुकिंग दिखाए, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है क्योंकि स्टॉक अच्छा चला है तो मुनाफा वसूली आ सकती है। बट अगेन जैसे मैंने कहा, अगर आपका व्यू लॉन्गर टर्म का है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अगर आपका व्यू शॉर्ट टर्म का है तो प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दोस्तों इस Video में इतना ही था, होपफुली आपको अच्छा लगा होगा। वन थाउजेंड का लेवल भी ये चले जाएगा, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, बट उसमें समय लगेगा, ऐसा नहीं कि कल ही चले जाएगा या फिर कुछ दिनों में चल जाएगा। ये बहुत कम चांसेस है कि कुछ दिनों में चल जाएगा, थोड़ा समय लगेगा, कंसोलिडेट करेगा, एक अपना सपोर्ट बनाएगा, एक बेस बनाएगा, उसके बाद जाएगा और थोड़ा सा जो लेने की चेष्टा कर रहे हैं वो थोड़ा सा वेट कर सकते हैं मेरे हिसाब से। तो दोस्तों इस Video में इतना ही था। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल से पहली बार जुड़ो सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends watching this video.